हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel cooking with Archu में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं mango Barfi, जो बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में, जिसे देखते ही आपका मन करेगा खाने को। तो आप ये mango Barfi अपने घर पे बनाकर ज़रूर खाएं, बहुत ही अच्छा लगता है। वैसे ही आम का सीज़न है, सभी के घरों में आम आते होंगे, सभी लोग खाते हैं इस समय। तो अगर आपके घर में आम रखा है तो आप इसको बनाकर झटपट खा सकते हैं, बहुत ही आसानी से बन जाता है, ज़्यादा कुछ सामान भी नहीं लगता है, एकदम झटपट बनने वाली ये रेसिपी है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं बनाना। तो सबसे पहले मैंने दो आम को धुलकर साफ़ पानी से एकदम अच्छे से इसको सुखा कर रख लिया पोंछ कर। अब इस आम को हम छीलेंगे। तो दो ही आम मैंने लिया है, आप कोई भी आम ले सकते हैं बनाने के लिए। तो अब हम आम को छील लेते हैं। तो एक चाकू मैंने लिया है, इसी से हम छील लेंगे। तो इसके सारे छिलके हमको निकाल देना है। तो बहुत ही इजी ये रेसिपी है, आप इसको ट्राई ज़रूर करिएगा। तो जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप Mango Barfi बनाकर ज़रूर खाइएगा, सबको बनाकर खिलाइएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। आम जिसको पसंद है उसको तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो रक्षाबंधन भी आ रहा है, आप उसमें इसको बना सकते हैं मिठाई। वैसे बहुत सारी मिठाइयाँ बनती हैं रक्षाबंधन में, तो आप ये mango Barfi भी बना सकते हैं। तो आम को आपको ऐसे छील लेना है। तो देखिए मैंने छील लिया है। अब इसको हम कट कर लेंगे। तो छोटी-छोटी इसको हम कट करेंगे, तो ज़्यादा छोटी नहीं करेंगे, इसको हमें मिक्सी में ग्राइंड करना है, इसीलिए हम ज़्यादा छोटे इसको नहीं करेंगे। तो ऐसे आपको कट कर लेना है। तो मैंने सिर्फ दो ही आम लिया था, अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो और आम ले सकते हैं। तो दो ही आम में बहुत सारी बर्फ़ी बनके तैयार हो जाती है। तो सारे आम को मैंने कट कर लिया है। अब इसको हम मिक्सी जार में ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए एकदम तैयार है ये बनने के लिए। तो इसको हम रख देंगे साइड में। तो अब हम कढ़ाई को रख दिए हैं, इसमें डालेंगे आम के पल्प को। तो सारे आम के पल्प को हम इसमें हम डाल दिए हैं। अब इसको हम कुछ देर मिक्स करते रहेंगे। तो इसको हम कुछ देर ऐसे मिलाते रहेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे दूध को। तो अब हम इसमें डाल देते हैं दूध। तो एकदम भर के गिलास मैंने नहीं लिया, थोड़ा खाली है। तो इसको हम डाल कर अच्छे से मिलाते रहेंगे। तो आपको इसको अच्छे से मिलाते रहना है ताकि इसमें लुटरिया ना पड़े, एकदम अच्छे से ये मिक्स हो जाए। तो आपको इसको कुछ देर तक ऐसे मिलाते रहना है। तो आपको बीच-बीच में इसको चलाते रहना है ताकि नीचे पकड़े ना। तो आपको इसको बराबर चलाते रहना है, इसको अच्छे से मिक्स करते रहना है। अगर आप इसको बराबर से चलाएंगे नहीं, इसको मिक्स नहीं करेंगे तो ये नीचे से पकड़ने लगेगा। तो आपको अच्छे से इसको मिलाते रहना है।
तो गैस के फ्लेम को हम एकदम धीमा कर देंगे। तेज़ आंच पे आपको इसको नहीं पकाना है। अगर आप तेज़ आंच पे इसको पकाएंगे तो ये नीचे से पकड़ने लगेगा। आप देखिए थोड़ा-थोड़ा ये सूख गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा घी। तो मैंने एक चम्मच घी डाल दिया है। तो अब हम घी को डालकर मिक्स कर लेंगे। तो घी डालने से थोड़ा ये नरम और मुलायम रहता है, तो आप थोड़ा सा घी ज़रूर डालें इसमें। ज़्यादा घी का काम नहीं है, बस एक चम्मच डाल दीजिए तो बहुत है। तो देखिए अब थोड़ा थोड़ा ये थिक होने लगा है, तो इसको आपको चलाते ही रहना है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं कोकोनट पाउडर, यानी कि गरी का बुरादा जो होता है उसको हम इसमें डाल देंगे। तो तीन बड़ा चम्मच मैंने इसमें लिया है और डाल दिया है। इसको भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो इसे मिक्स करके हम इसके बाद हम चीनी को डालेंगे। तो देखिए मिक्स करते ही थोड़ा-थोड़ा ड्राई लगने लगा है एकदम। तो थोड़ी देर इसको हम और चलाते रहेंगे, ऐसे मिलाते रहेंगे अच्छे से। इसके बाद हम इसमें थोड़ी सी पिसी चीनी डालेंगे। तो अब इसमें हम डालेंगे पिसी चीनी। तो आप चाहें तो खड़ी चीनी भी डाल सकते हैं ऐसे। तो इसमें एक चम्मच मैंने डाल दिया भर के एकदम, और थोड़ा सा और डाल दिया है। तो ज़्यादा चीनी इसमें हम नहीं डालेंगे क्योंकि मैंगो मीठा होता है, तो वैसे ही बहुत मीठा हो जाएगा, इसीलिए हम थोड़ा सा ही चीनी डालें हैं इसमें। तो कुछ देर और हम पकने देते हैं। तो देखिए कढ़ाई ये छोड़ने लगा है, थिक होने लगा है। तो इसको कुछ देर और ऐसे मिक्स करते रहेंगे। तो देखिए ये तैयार है। इसको हम एक प्लेट में या थाली में निकाल लेंगे। तो एक थाली ले लिया है मैंने इसमें जमाने के लिए बर्फ़ी को। तो आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं जमाने के लिए। थोड़ा सा इसमें हम घी डालेंगे और इसको अच्छे से पूरी थाली में लगा देंगे। तो घी लगाने से थोड़ा चिकना रहेगा। तो अब हम इसमें डालकर इसको जमा लेते हैं। तो चम्मच एक लिया है मैंने, उसी से हम इसमें सेट कर देंगे। तो मैंने इसको थोड़ा ठंडा कर लिया था। ठंडा, थोड़ा सा ठंडा करने के बाद इसको आप ऐसे सेट कर सकते हैं इसमें। तो इसको सेट करने के बाद दो तीन घंटे के लिए रख देंगे। उसके बाद इसको हम कट करेंगे। तो देखिए एकदम अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसको हम एक चाकू से कट करेंगे। तो पहले ऐसे हम सीधा सीधा काट देते हैं। तो ऐसे आपको कट कर लेना है। तो ज़्यादा बड़ा साइज़ का आप बर्फ़ी बनाना चाहते हैं तो उसी हिसाब से आप कट कर सकते हैं इसको। तो हम ज़्यादा बड़े साइज़ का बर्फ़ी नहीं बनाएंगे, एकदम मीडियम साइज़। तो आपको सीधे ऐसे कट कर लेना है। तो ये बर्फ़ी बहुत ही लाजवाब बनती है, आप इसको ट्राई ज़रूर करिएगा, बनाकर देखिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा आपको। तो अब हम बर्फ़ी को निकालते हैं।
तो बहुत ही आसानी से देखिए निकल गया है। तो ऐसे आप बर्फ़ी बनाकर ज़रूर खाइएगा। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। तो इस बर्फ़ी को और भी अच्छा बनाने के लिए मैंने लिया है गरी का बुरादा। तो इसके ऊपर हम इसको लगा देंगे गरी की बुरादा को। तो देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। तो अगर आप चाहें तो इसमें पीसी हुई चीनी भी लगा सकते हैं, वो भी अच्छा लगेगा। तो इसमें मैंने गरी का बुरादा लगा दिया है, इसे देखने में और भी अच्छा लगता है और खाने में भी अच्छा लगेगा। तो ऐसे सारी बर्फ़ी में आपको लगा लेना है। तो देखिए एक बर्फ़ी बन के एकदम तैयार है खाने के लिए। तो आप भी अपने घर पे इसको बनाकर ज़रूर देखिएगा, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको कैसा लगा। तो अब इसको हम तोड़ के आपको दिखाते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया ये बन गया है। तो ऐसे बर्फ़ी आप भी अपने घर पे बनाकर ज़रूर देखें। तो मैंने देखिए थोड़ा सा जो बचा था उसका मैंने पेड़ा बना लिया है। तो ऐसे भी आप पेड़ा बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो देखिए थोड़ा सा ये बच गया था, उसका मैंने पेड़ा बना लिया है। तो आप पेड़ा भी बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।